एन एसे का इमाई वाई 12 का लेटेस्ट अप्डेट आ गया है हमारे रेटमी के फोर दिवाइस के लिए जिसे फिलाल में वन डेसे यूज कर रहा हूं हाई नोडेट की वीडियो का अफिजा डिले हो रहा है उसलों में माफिक चाहूंगा बट इस वीडियो के अंदर में आपको कम्प्लीट डिटेल देने हैं इस लेटेस्ट 20.5.14 के एन एसे के पोर्ट के बारे में कि क्या कुछ आपको केस्टमाईशन मिलता है और कैसा है इस वीडियो में हम बात करने वाले लेटेस्ट एन एसे के अपडेट के बारे में जो कि 20.5.14 बिल्ड है जहां पर आपको इसके मेंटेनर या जिन्हों रेपोर्ट किया उसका नाम देखने को मिलता है डिवाइस का मोडल नेम रेड्मी का 4X यानि कोट नेम सेंटोनी है यह यहां पर मैं 3D वर्जिन है जो फिलाल यूज कर रहा हूं और इसके अल आस्पेक्स के बात करें तो Android Pie का सपोर्ट मिलता है और लेटेस्ट सेक्योर्टी पैच जो कि 2025 5 है वहां पर आपको देखनी को मिल जाता है यहां पर यहां पर काम करता है और साथ स्याथ यहां पर दे करता है जो कि NA Secure से देखनी को नहीं मिलता है और Always On पर्फेक्टली काम करता है फुली सपोर्टेवल है और अस्टेवल भी है लेकिन यहां पर जो Always On के क्लॉक से यह MIUI 11 के प्रवाइड किये गए है तो यहां पर MIY 12 के जो 1000 प्लस क्लॉक है वह आपको देखनी को नहीं मिलता है जो कि आप यहां पर यूज कर सकते हो अगर आप यूज करना चाहते हो तो लाग के स्क्रीन क्लॉक के फॉर्ण पर आते हैं तो यहां पर कुछ टेस्ट ही है जो लिमिटेशन है जहां पर आप कुछ टेस्ट को डाल सकते हो लेकिन अनलिम्टेट नहीं कर सकते है तो यह ज सब्सक्राइब करता है जैसे हमारा के 20 प्रो तो यहां पर आपको यह option मिलता है डार्क मोड आपको देखने को मिल जाता है लेकिन यह सिर्फ पर नॉर्मल डार्क मोड है क्योंकि एंड्राइट पाई के उपर बेज़ें ना कि 10 के उपर इस टेटिस बार में आपको दिखाई परसेंटेज को मेंटेन करने का option जहां पर क्लॉप और स्पीड मीटर को आप मैनेज कर सकते हो यहां पर आपको iOS और iOS प्र स्टाइल देखने को मिल जाता है जो कि आप अपने मर्जिक दो साथ चेंजमेंट है जो ला सकते हो row and column मेंटेन करने का option मिलता है लेकिन यह तभी का कर सकते हो स्पीड मीटर करने का option मिलता है 4G को LT करने का और brightness panel का जो लेंथ है वो कितना है जो बोल्ड होना चाहिए वो भी आप यहां से मैनेज कर सकते हो जो कि भाई काफी अच्छा है जो option दिया गया है और पर बैटी परसेंटेज में आपको जो परसेंटेज हीडेन दोन सेटेंग को मिलता है जो कि MIUI 11 के जो QS पैनल पर ही दिखाई देता है यहां पे एक नया option दिखाई देता है जो कि बलर इसे क्या है जहां पर आप आपने एक्सपेंट अच्छिंटर सभार को को डिसेंट पैनल को पावर मेनू को और फोल्डर को जो बलर का परसेंटेज को हैं जो जो क्लेक कर सकते हो परह सकते हो गठा सकते हो जैसे कि आपको इस तरीके सा आपको तेहने को मिलेगा अगर आप इसे जो बिल्कुल है दाउन कर देते घिंगा आपको जो सब कुछ transparent देहने को मिल दाएगा जो कि देखने में काफी ज़्यादा अच्छा लगता है यह डिपेंड करता है कि आपको किस तरह का है जो फसंद आता है और उस तरह के आप आप चेंज में जो यहाँ पर कर सकते हो वह बैक युरा आते हैं तो वाइबराशन के अंदर सेम चीज नहीं को मिलता है नोटिविशन भी कुछ नया नहीं है हो में स्किन में आपको देहने को मिलते हैं यहाँ पर आइकन के पीछे सैड़ो का इनिवल कर देना रोएन कॉल्लि हाइडर और अप्लिकेशन अगरे को हाइड करने का अप्शन भी दिखाई देता है मोई पर आपका फेस अनलॉक फिंगर प्रिंट यह सारे चीज अप प्रोपर काम करते हैं तो इनमें आपको कोई भी इस उच नहीं आता है साथ से यहाँ पर फिंगर प्रिंट अनलॉक यानि डिवाइस को रिएक्ट करने के बाद आपको पासवर्ट इन करने के जोड़ नहीं पड़ेगी एक छोटी सी कमी में यहाँ पर कहूंगा जिसे आप इनोड कर सकते हो अगर चाहते हो तो वह हमारे यहाँ पर सॉप्टेयर की का यह बाइड डिफोर्ट इनेवाल है ले मुए पर वहांस जो इसका डेवलोपर का ऑप्सन है इसमें आपको कुछ भी नया देहनी को नहीं मिलता है सब कुछ पहले जैसा ही है असेसल फीचर में भी वही सारे ऑप्सन मिल जाते हैं जैसे गेम टर्बो टूल बॉक्स की रिप्लाई सेकिन स्पेस जिन में कुछ भी न से देहनी को मिलता है 76069 का जो कि मेबी किसी भी कस्ट्रों में मुझे अभी तक नजल नहीं आया है और आप देख से तो कितने सारे टैप भी मैं यहां पर उपें कर रखाऊं जिसका रैम मुझे काफी ज़्यदा पसंद आया है लेकिन यहां पर कुछ बर्क्स हैं जो कि जो जियो से वीडियो कॉल नहीं कर सकते आपको वाट्सेप डियू वगएरा का यूज करना होगा और अगर आप यहां पर ब्लोद वगएरा यूज करते हो तो वो भी काम नहीं करता है तो यहां पर आपका सिर्फवर से यहां पर स्थिकर यहां पर हेड़फोन काम करेगा लेकिन बुलदोत काम नहीं करता है तो यह दो बग आपको देहनी को मिल जाएंगे जो कि में भी आपके लिए प्रोब्लम क्रियेट कर सकते हैं लेकिन अगर आपको लिए कोई बिग इसू नहीं है तो यह रोम आपके लिए काफी ज़्यादा बेटर होने माला है वह पर इसका जो net safety है बिल्कुले पास रहता है तो कोई प्रोब्लम नहीं आएगा बैंकिंग के एप में no sim detection अगर so करता है तो इसे fix करने के लिए मैंने एक dedicated video दिया था कैसे इसे जो fix करना है तो आप उस video को watch करके उस problem को fix कर सकते हो यहाँ पे आपको जितने भी option मिलते है वो यहली में perfect रूप से जो गाम करता है अगर हम messaging box की और आते हैं तो यहाँ पे जो slide करने के बाद लीड और delete का option आता है यह अभी तक enable नहीं हुआ है MIO A2L की और से तो यह चीज़ आपको amazing मिलता है अगर हम dialer के रहाते हैं इसके setting की और जाते हैं आपको advanced setting आते हैं बहुत कमाल के option देहनी को मिल जाते हैं जहाँ पर brightness control कर सकते हैं नाइट बोगेरा के लिए यहाँ पर color ID भी दिया गया है फुल photo भी आप set कर सकते हो और बाकि यहाँ पर join column भी आप maintain कर सकते हो जो कि dialer पर आपको जो option देहनी को मिल जाता है और बाकि वो common option देहनी को आपको मिलता ही मिलता है ती रोम मुझे काफि ज़्यादा पसंद आया बट यहाँ पर जो मैंने आपको problem बता हैं वो आप यहाँ पर ignore कर देते हो ना ती रोम के लिए आपके लिए काफि कमाल का बन जाता है तो आप मुझे ज़रूर पताना है कि रोम कैसा लगा और आप इसे try करना चाहते हो या नहीं और इस तरह के और वीडियो आपको चाहिए तो चैनल को subscribe, वीडियो को like और दोस्तों को share करना ना भूले ताकि इस तरह के interesting वीडियो में आपको every day provide कर सकूँ तो guys आज के लिए इतना ही मिलते हैं इस वीडियो में कुछ खास और interesting लेकर तब तक के लिए बाबाई